यह कहानी है एक गरीब पिता और उसकी बेटी की एक बार वह गरीब व्यक्ति अपनी बेटी को उसके स्कूल से लेकर शहर के एक महंगे होटल में पंगुचा उस व्यक्ती ने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और उसकी बेटी स्कूल की ड्रेस पहनी हुए थी जब दोनों होटल के अंदर पहुचे तो वेटर पूछा सर आप क्या ठाना पसंद करेंगे आप अपना ओडर बता दीजिए तब उस व्यक्ती ने कहा कि आप मेरे बेटी के लिए एक प्लेट पाव भाजी ले करके आज आईए बस वेटर ने कहा सर आप कुछ नहीं लेंगे के लिए भी कुछ लेकर आऊ तो गरीब व्यक्ती ने कहा मेरे लिए कुछ नहीं आज मेरी बेटी के लिए पाटी है मैंने इस से वादा किया था कि अगर तुम इस जिले में 10th क्लास में टॉप करोगी तो तुम्हें मैं सबसे महंगे होटल में पाटी दूंगा तो आप सिर से पैसा काट लेना लेकिन आज मैं चाहता हूँ कि उस बच्ची के साथ उसके पिता को भी एक प्लेट पावभाजी खिलाया जाए क्योंकि उस बच्ची ने पुरे जिले में 10th क्लास में टॉप किया है वह गरीब पिता है ज्यादा पैसे नहीं होंगे इसलिए कह रहा है सि अब ये बात सुनी तो मुस्कुराते हुए बोला तुम उसके पिता के लिए भी पावभाजी लेकर जाओ उसके लिए भी लेकर जाओ पैसे मत लेना 4-5 पावभाजी पैक करवा कर ले जाओ और 2-3 किलो मिठाई भी लेकर जाओ और उनसे कहना आये पाटी होटल की तरप से है आप ये मिठाई ले जाओ और जशनमन आई ये जब वेटर ने दो प्लेट पावभाजी लेकर गया तो वह व्यक्ति चौक गया और बोला मैंने तो एक ही मगाई थी म तेरे पास पैसे नहीं है वेटर बोला अरे सर शर्मिंदा मत कीजिए ये पाटी होटल की तरप से है आपकी बेटी हमारी बेटी ने टॉप किया है ये मिठाई आले कर जाए और जशनमन आये पिता और बेटी खुश हो गए और चले गए कई साल बीत गए उस गरीब पिता की लड़की अब UPSC की तयारी करके कलेक्टर बन चुकी थी और इत्तेफाक से उसी शहर में उसकी पो पुचा दी की मैं उस होटल में लंच करने के लिए आ रही हूं होटल के मालिक ने जब ये सुना तो होटल को पूरी तरह से सजावा दिया गाव में ये बात पूरी तरह से फैल गई और कस्वे के सभी लोग उन्हें देखने के लिए आने लगे कलेक्टर अपने पिता के सा तुस होटल में पहुची, कलेक्टर ने होटल के मालिक से कहा कि साइद आप मुझे पहचान एकी मात्रा नहीं, हम वही पिता पुतरी हैं जो की हमारे 10th क्लास टॉप करने पर आपने मुझे पाटी दी थी, हम वही पिता पुतरी है आज फिर से आए है और आज पाटी हम और पुरे स्टाफ को और पुरे गांव को, क्योंकि आपने गरीवी का सम्मान किया है आपने उस दिन जो पाटी दी थी मुझे बताया कि मुझे कितनी और उचाइं तक पहुचना है, कितनी और बड़ी मंजिल को छुना है आपने, एक नई प्रेर्ना दी थी और आज मैं उ सिखाती है कि कभी भी किसी गरीब का मजाक मत उड़ाना हो सके तो उसकी मदद करना और अगर मदद ना कर सको तो उसका मजाक मत उड़ाना क्योंकि वो सब देख रहा है बनना है तो उसकी नजर में अच्छा बनिये जहां भी रहिए कर दिखाईए कुछ ऐसा की दुनिया का र नीचा है आपके जैसा